आज हार्याना में सरकार नहीं बलकी लूटेरों का जुन्ड है एक साइज मंतरी एवं उप मुख्य मंतरी दूशन चोटाला को जेपी ने आड़े हातों लिया जेप्रकाश कॉंग्रेस के पूरु नेता और पूरु केंद्रियम मंतरी रह चुके हैं कॉंग्रेस के वरिष नेता और पूरु केंद्रियम मंतरी जेप्रकाश ने कहा है कि हार्याना परदेश में जहां एक और भयाव है करोना महामारी की लड़ाई लड़ रहा है शराब घोटाले, रजिस्ट्री घोटाले और चावल घोटाले में करोडो रूपे की लूट की गई है उन्होंने आरोप लगाया कि हार्याना सरकार कोई डिप्टी, कमिशनर या कोई अधिकारी बात नहीं मानता और नहीं किसी प्रकार का आदेश पुलिस कप्तान मानता है मोख्यमंत्री का आदेश डिप्टी मोख्यमंत्री भी नहीं मानता पूरुप केंद्रिय मंत्री जैबरकाज ने कहा है कि शराब घोटाले में सतीदर शेंग राना अकेला दोशी नहीं है बलकि सत्ता में बठे लोग भी दोशी हैं उनके आगाओं को भी ग्राबतार किया जाना चाहिए क्योंकि वो भी पूरी तरह दोशी है वहीं जेपी ने कहा कि मुझे दुख है और आश्चरिय है कि जनता ने ऐसे नालाइकों के हाथ में सत्ता सौंक दी जिनको यहां तक नहीं मालुम है कि क्या बोल रहे हैं उन्होंने कहा कि ब्याज आरती को नहीं बलकि सरकार को देना चाहिए आप देखें पलबल के विशेश रिपॉर्ट पूरे हर्याना पर्देश में कॉंगर्स पार्टी के ओर से उपायुक्त के माज़न से महामहिम राजय पाल को ग्यापन दिये जा रहे है जब सरकार आई है जहां सुर्ये की किरिण निकलती है उसके साथ एक गोटाल आता है और जब विशेश तोर से मैं गोटालों की चर्चा करता हूँ मीडिया के सामने या सोचल मीडिया के सामने तो कुछ भायों के दिमाद में बात आती है मैं किसी विशेश या परिवार विशेश के खिलाप क्यों बोलती है मैं किसी विशेश या परिवार विशेश के खिलाप नहीं हूँ मैं उस ववस्था के खिलाप हूँ जिस ववस्था के तहप समिधान ने हमें सरकार बनाने के ताकत दी और जन्ता ने उस प्रिवार पर आख उसके अंदर आस्था वेक्ट की लेकि जिस तरीके से इन लोगों ने किया मैं इसके विरोध में आपने देखा हुआ तो जैसे सबसे पहले जैसे चुनाव खत्म हुआ सरकार बनी धान गोटाला है और धान गोटाला का मामला आप लोगों को याद होगा जब हम ग्यापन दे रहे थे तो उस वक्त मैंने उठाया तो बाजपा और जटपा जिसको आजच्चा बच्चा कहती है जन्ता उनके लोगों ने कहा कि जैपरकास तो वैसे ही कह रहा है धान गोटाला है और मुख्यमंत्री मोटे ने फ्लोर ओफ दा हाउस सद्र में क्लिंट चिट देदी के कोई धान गोटाला नहीं लेकिन आज से एक महिना पहला कैथल में जाओगे बाला जी नामक का एक राइस मेल है जिसके अंदर लगबग 9 क्रोड रुपे का धान मिल जाई लिए वो वैरिफिकेशन भी उन्होंने करी यानि के इतनी सरार्त इतना लूट इतनी बदमासी सरकार में है एक एक राइस मेल की तीन तीन बार फीजिकल वैरिफिकेशन करा लिए धान पूरा था अब धान कहा गया धान गोटाला हुआ करोड रुपे खाये गे मंतरी कौन था वही था ना उसी परिवार का जिसके बारे में मैं कहता हूँ तो उसके बाद धान गोटाला आया उसके बाद फोरन आगया गेहूं की परकूर्मेंट का गेहूं की परकूर्मेंट में इतना बड़ा जुलम किया है किसान के साथ दो-दो महिने तक किसान को पेमेंट नी हुई और मुझे दुख भी हुआ है और आसरी है कि ऐसे नलायक किसम के लोगों के हाथ में जन्ता ने सब्ता दे दी कि जिन्होंने यही मालूम नहीं तुम क्या बोल रहे हो उन्होंने कह दिया कि यह जो ब्याज है आर्टी देंगे आर्टी ब्याज क्यों देगा ब्याज सरकार ने देना चाहिए अगर आड़ती और सरकार के बीच का जो सम्मन था उसको तारपीडो किया तो अर्याना सरकार ने किया फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट ने किया तो क्यों यहां से पेमेंट चंडिगर जाए चंडिगर से वापीश चेक आए यह डिपार्यर का प्राणी पद्दत्रें अपनाते तो किशान की बुरी हालत ने होती है और उसमें भी यह ज़ो जच्चाबच्चा के लोग हैं और जच्चाबच्चा पार्थि का ज़ीला का किशान सेल का धैक से जीन में तो उसको अनाप सनाप इसाब से लोडिंग लोडिंग ट्रांसपोर्ट केशन के ठेके दिये गए सब लोग जानते हैं हर एक वेपारी से पांच रुपे प्रत्री कट्टा के हिसाब से लिया गया कैच्छल में भी ऐसे हुआ मुझे मालूम है बिया फैसी साब ने वेपार मंडल के वेपारी एसोसेशन जो फूट गरेन एसोसेशन है उसको बुला करके कहा कि आप लोडिंग लोडिंग का पांच रुपे कटा दे दो जब देश में लोग डाउन हुआ और हर्याना प्रदेश में सराब बंदी की बात गही गई पहली बात तो यह है कि इनकी नियत उसी दिन पचाने गई थी जिस दिन ओल पार्टी मीटिंग में दूसियन सिंग ने यह एक हा कि सराब के ठेके खुले रख क्योंकि मंत्री है अक्साइजन टेक्सेशन का तो दूसियन सिंग की बात को जो विपक्से पर नेता चौद्मी भुपेंदर सिंग उड़ा ने कहा कि दूसियन सिंग तुमें मालूम नहीं है सराब जो आदमी पिएगा उसकी इमिनिटी कमजोर हो जाती है परती रोदक समता खतम हो जाती है तो सराब बंद होने चीए जब डबल्यू आचो की गाहिलाइन आई तब अर्याना पर्देश की सरकार ने सराब के ठेके बंद किये और सराब के ठेके बंद करके ऐसा नंगा नाच हुआ तीन डिश्ट्री 24 गंटे चलती रही क्या मंत्री किस बात का काम करता है किस बात की तनका लेता है करोडों उर्पया महिने का एक मंत्राहले पर अक्साइजन टेक्सेशन डिपार्टमेंट पर खर्च होता है यह अर्याना पर्देश के लोगों की खून पसिरने की कमाई है जो यह रूटने लगे हुए हैं और जब SCT बनी हमने SCT का विरोध किया कि SIT होनी चाहिए यह बात सही है कि SCT को CRPC IPC में कोई प्रावधान नहीं है कि वो किसी के ओपर कोई कारवाई कर सके मगर आज ही मैंने दैनिक ट्रब्यून अख़बार में पड़ा है मुझे बड़ा है कि सका नाब काटागा किसका कान काटागा आज उन्होंने कह दिया कि मैं जाथ के तो खिलाब नहीं हूँ लेकिन जांच ने जिस अधिकारी को रोपिट किया वो क्यों किया ये फैसलाभीन से पूछ के किया जाए क्या अर्याना परदेश की जनता इस जांच के उपर विश्वास करेगी एक गर्या मंतरी जी कहते हैं कि हम इसकी विजिलेंस से जांच कराएंगे और अक्साइजन टेक्सेशन मिनिस्टर जो परदेश का साथ डिप्टी चीफ मिनिस्टर है वो ये कहते हम इस जांच को मानता ही नहीं तो जब इस तरह की पोजिशन ये ववस्थास परदेश में हो जाए तो राजपाल मोद्याने चाहिए कि वो महामहिम राष्टर पती को चिट्टी लिखे कि हर्याना परदेश में सरकारी मसिनरी एस्फल हो चुकी है तो जब संधानिक मसिनरी एस्फल हो चुकी है तो सरकार को 356 लगा करके अटा देना चाहिए बर्खाच कर देना चाहिए वरना हर्याना परदेश की जनता को ये लुटेरे किसम के लोग जो जनता को भर्मित करके सत्ता में सामिल हुए है जो सत्ता के सहयोगी बने हैं वो लूटते रहेंगे फाइदा क्या होगा आज एक स्कैम हो रहा गया अब ये असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल के वेलपेर एस से दी कि उन ही उस्टियों से जो रिकोगनाइज नहीं है तो उनको नोकरी दे दी उनकी इनक्वारी किसको दे दी प्रिंसीपल को तो मैं एक बात कुछना चाहता हूं सरकार से इतना बड़ा दारु स्राब होटाला है स्राब तरशकरी हुई है जच्चा बच्चा का एक उपाधेक्स जो पहले हमारी पार्टी के साथ मारे साथ M.L. भी रहा है सत्विंदर सिंह राना विचारा दो मेंने जेल में रहा मैंने उस वक्त भी ये बात कही थी कि ये सत्विंदर सिंह राना कल्ला दोसी नहीं है सत्ता में बैठे लोग दोसी है इनकी आका को क्यों ने गिर्फतार किया जाता चाहिए तो ये था सरकार को सत्विंदर सिंग राना के साथ साथ अक्साइजन टेक्सेशन मिनिस्टर को बर्खास करके उसको गरुफतार करना चाहिए जो FCT को नहीं मानता जो हर्याना बार्टवर्ट के समिधान को नहीं मानता तो किसी इंक्वारी को नहीं मानता, सरकार को नहीं मानता, तो समधानिक मशिंडी तो फेलोगी अरियाना में, तो इसी तरीके से तीन रेजुलेशन आये हैं, जो सबसे घातक है, आज ही मैंने पड़ा है, जो भाजपा के हमारे परदेश देख से हमारे साथी भी रहे है, मंत् सरी इस बात का है, कि आज वो कहते हैं कि MSP भी मलागू करेंगे, अज्यादेश में क्यों नहीं जोड़ा गया, जो तीन ओर्डिनेंस आये हैं, भार्त वर्स के किसान के सबसे बड़े सत्रू हैं तो ओर्डिनेंस हैं, मैं कॉंट्रेक्ट बेस अग्रिकल्चर के खिलाफ नह जो खेती थी, गाटे का सुद्धा हुआ, तो वो वापिस हो लिया, तो इसलिए इस तरीके से तीन ओर्डिनेंस आये मैं उसका अभी विरोध करता हूँ, रजिश्ट्री को उटा लागा, तो आज कह दिया विला गाज पढ़ेगी, अरे जब तक डिप्टी चीफ को गिर्षतार नहीं किया जाएगा, उसको अपने विभागों से अलर्थलग नहीं किया जाएगा, तब तक जांच बे मैं नहीं, मैं इस जांच का विरोध करता हूँ, अब आज मैंने पढ़ा कि वो विजिलेंस को दे रहें, मैं आपके मादम से जनता को बताना चाहता हू यह भी एक ड्रामा है, जो तीन आदमियों की कमैटी थी, से किसकी थी, एडिशनल चीफ सेकरी, एडिशनल चीफ सेकरेटरी लेंक का जो अधिकारी होता है, वो चीफ सेकरेटरी के लेवल का होता है, तो एडिशनेटिव सेकरेटरी है झब उसने अपना फैंसला दे दिया, विजिनेंस किसके अंदर आती है? होम Deputy के अंदर नहीं आती है विजिनेंस हमेशा ही Chief? GT के अंदर आती है और वो Chief Secretary उसकी यह inquiry लेनी या नहीं लेनी Chief Secretary भैंचला करेगी लेकिन आज विजिनेंस पर जाने का क्या होच जित है जब Chief Secretary इसमें दाड में काला है या तो CBI को दी जाए या अर्याना पंजाब आई कोट के सीटिंग जद मनेटरिंग कराई जाए तब जाकर के लोगों को विश्वास होगा लोग आदिश कहते ना अली बाबा चारी चोर का सुद्धा कठा होगे